Hello students, welcome to my desk. आज है डेट 26 मई 2020। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि आपकी सभी एग्जाम्स में करंट अफेयर्स से रिलेटेड कौन-कौन से क्वेश्चंस आज की डेट से बन सकते हैं। तो पेन पेपर ऑन कर लीजिए और सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को नोट डाउन करते चलिए तो और वीडियो को अंत तक देखिए ताकि कोई भी आपका इंपॉर्टेंट फैक्ट मिस ना हो। आपकी पहली अपडेट है आज की, श्रमिकों के लिए माइग्रेशन कमीशन बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है? आपके ऑप्शंस हैं उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र या दिल्ली। देखिए राइट ऑप्शन है आपका उत्तर प्रदेश। देखिए उत्तर प्रदेश सरकार प्रवासी कामगारों एवं मजदूरों के लिए शुरू से ही काम कर रही है लगातार, और इसी तारतम्य में, इसी दिशा में उन्होंने क्या किया है, कामगार श्रमिक सेवा योजन एवं रोजगार कल्याण आयोग बनाने की घोषणा की है। और श्रमिकों की स्किल मैपिंग भी यूपी में अब की जा रही है, जिससे कि उन्हें कौशल के अनुसार काम मुहैया अब कराया जा सके। ठीक है, बात आई है उत्तर प्रदेश की, राजधानी है लखनऊ, मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। इतना आपको इस प्रश्न में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आपकी, हाल ही में किस राज्य सरकार ने शाही लीची और जर्दालू आम की होम डिलीवरी के लिए dakvibhag से समझौता किया है? आपके ऑप्शन हैं उत्तराखंड, himachalpradesh, बिहार या झारखंड। आपका राइट ऑप्शन है बिहार। देखिए dakvibhag जो कि भारत सरकार के अंतर्गत काम करता है और बागवानी विभाग जो कि बिहार सरकार का है, उन्होंने हाल ही में जर्दालू आम और शाही लीची की ऑनलाइन होम डिलीवरी के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, जिसमें कि मुजफ्फरपुर और पटना के लोगों को जर्दालू आम और पटना और भागलपुर के लिए शाही लीची सरकार ने होम डिलीवरी के लिए हस्ताक्षर किए हैं। ठीक है, बात आई है बिहार की, राजधानी है पटना, मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार, राज्यपाल हैं फग्गू सिंह चौहान। इतना आपको इस क्वेश्चन में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आपकी, nasa ने हाल ही में ए एन I T A नामक एक उपकरण की सहायता से एक समानांतर ब्रह्मांड की खोज की संभावना जताई है। ए एन I T A का पूरा नाम क्या है? ठीक है, Arctic impulsive transient antenna, Antarctic impulsive transient antenna, Atlantic impulsive transient antenna या अमेरिकन इम्पल्सिव ट्रांजिएंट एंटीना। ठीक है, आपका राइट ऑप्शन है अंटार्कटिक इम्पल्सिव ट्रांजिएंट एंटीना। ठीक है, वैज्ञानिकों ने अभी हाल ही में क्या किया है, nasa के जो वैज्ञानिक हैं उन्होंने हाल ही में एक transmitting antenna Antarctic impulsive transient arena जो है उसमें एक विशाल बैलून के जरिए इसे काफ़ी ऊंचाई तक पहुंचाया है और आउटर स्पेस में पहुंचने के बाद में वहां पर पता लगा है कि यहाँ के जो कण हैं वो समय में पीछे यानी कि उल्टा चल रहे हैं। इससे कहीं ना कहीं यह साबित होता है वैज्ञानिकों के अनुसार कि हमारे पृथ्वी व ब्रह्मांड के समानांतर कोई दूसरा ब्रह्मांड भी है जहाँ पर समय उल्टा चलता है। हालांकि कई सारे वैज्ञानिकों ने इस पर भिन्न राय जताई है। बात आई है nasa की, तो nasa की फुल फॉर्म है national aeronautics and space administration. इसकी फॉर्मेशन हुई थी जुलाई उनतीस उन्नीस सौ अट्ठावन नाइनटीन फिफ्टी एट में। हेडक्वार्टर है वाशिंगटन dc यूएस में और मोटो है for the benefit of all. आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है आज, हाल ही में किस देश ने treatyofopenskies से बाहर होने की घोषणा की है? आपके ऑप्शन हैं america, इटली, रूस या फ्रांस। आपका राइट ऑप्शन है america. देखिए अमेरिकी राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप, उनके द्वारा हाल ही में treatyofopenskies से बाहर निकलने की घोषणा की गई है। रूस में, रूस के ऊपर उन्होंने कई सारे आरोप इसमें लगाए थे कि रूस इस संधि को बार बार तोड़ रहा है। इसके चलते america ने इस संधि से बाहर निकलने की घोषणा की है। 2002 में इस संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे और इसके तहत क्या है, चौंतीस देश इसमें शामिल हैं और चौंतीस देश अपने विमान क्षेत्र में संधि वाले क्षेत्रों जो देश हैं उनको अपने क्षेत्र में उड़ाने की अनुमति देता है और इस संधि के अनुसार जो हथियार रहित हवाई निगरानी का क्षेत्र भी स्थापित किया गया है। इस संधि में चौंतीस देश थे, जैसे कि England, Canada, France, Germany, Spain, Italy, Finland, पुर्तगाल इत्यादि। ठीक है, दो फैक्ट्स आप इसमें से और याद रखेंगे कि भारत इस संधि का सदस्य नहीं था और जो सेकंड है वो है कि भारत ने एक ऐसी ही संधि की है, ओपन स्काई संधि, जापान के साथ में 2017 में। ठीक है, इतना आपको इस प्रश्न में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आपकी, himachalpradesh के किन दो जिलों ने lockdown को 30 जून तक जारी रखने का फैसला किया है? आपके ऑप्शंस हैं चंबा, कांगड़ा, शिमला या सिरमौर, सॉरी, और मंडी, ऊना या हमीरपुर, सोलन। ठीक है, राइट ऑप्शन है आपका हमीरपुर और सोलन। देखिए, himachalpradesh सरकार ने जिला दंडा दंडाधिकारी जो होते हैं उनकी 144 के तहत प्रदत्त शक्तियाँ 30 जून तक के लिए बढ़ा दी हैं और इन शक्तियों का प्रयोग करते हुए सोलन और हमीरपुर जिला के जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर्स हैं उन्होंने कर्फ्यू की अवधि 30 जून तक के लिए बढ़ा दी है। बात आई है himachalpradesh की, तो राजधानी है शिमला, सीएम है जयराम ठाकुर, राज्यपाल हैं बंडारू दत्तात्रेय। इतना आपको इस प्रश्न में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आपकी, corona वायरस से उपजे आर्थिक संकट हेतु pendation शब्द का प्रयोग किसने किया है? Ed Yardeni, Lionel Robbins, IMF या डेविड मैक विलियम्स। आपका राइट ऑप्शन है डेविड मैक विलियम्स। देखिए, दुनिया भर के अर्थशास्त्री महान मंदी के बाद में जो ये आर्थिक मंदी corona वायरस के चलते आई है उसके लिए नए शब्द खोज रहे हैं कि एक अप्रोप्रिएट शब्द ऐसा मिले जिससे कि इसे संबोधित किया जा सके। तो अर्थशास्त्री डेविड मैकविलियम्स के द्वारा इसे एक pendation शब्द सुझाया गया है। एड यर्डनी ने ग्रेट वायरस का क्राइसिस इसे कहा है और ब्लूमबर्ग ने कहा है इसे ग्लोबल हार्ड स्टॉप या वायरस मंदी, और आईएमएफ ने इसे हाल ही में ग्रेट lockdown कहा है। मॉर्गन स्टेनली फर्म के द्वारा इसे ग्रेट कोविड नाइन्टीन मंदी कहा है। इतना आपको इसमें से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आपकी आज की, नौसेना के किस पोत द्वारा हाल ही में आवश्यक वस्तुएं एवं दवाएं पोर्ट लुइस मॉरिशस पहुंचाई गई हैं? आपका ऑप्शंस हैं I N S Jalashwa, I N S Avantika, I N S Kesari, I N S Sumedha. आपका राइट ऑप्शन है इसमें आई एन एस केसरी। देखिए, भारत सरकार के द्वारा पड़ोसी देशों की corona वायरस महामंदी से महामारी से बचाव के लिए जो सपोर्ट करने के लिए एक I N S sorry operation missionsagar launch किया गया है। इसी के दिशा में आगे बढ़ते हुए सरकार ने अभी हाल ही में पोर्ट लुइस में आई एन एस केसरी को भेजा है आवश्यक दवाएँ एवं आयुर्वेदिक दवाओं की एक विशेष खेप लेकर के, जिसमें कि नौसेना के चौदह सदस्यीय विशेष मेडिकल टीम भी भेजी है, जिसमें नौसेना के डॉक्टर्स एवं पैरामेडिकल स्टाफ भी है। ठीक है, इतना आपको इस प्रश्न में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आपकी, corona वायरस महामारी से लड़ने हेतु वर्ल्ड बैंक द्वारा पाकिस्तान को कितना कर्ज दिए जाने की घोषणा की गई है? 50 करोड़ डॉलर, 100 करोड़ डॉलर, 200 करोड़ डॉलर या 500 करोड़ डॉलर? देखिए आपका राइट ऑप्शन है इसमें 50 करोड़ डॉलर। देखिए corona वायरस के चलते पाकिस्तान को अभी विश्व बैंक ने 50 करोड़ डॉलर के कर्ज की अनुमति दी है और चूंकि 2017 में पाकिस्तान को दी जाने वाली वित्तीय सहायता वर्ल्ड बैंक ने जो बजटीय सपोर्ट होता है उसको रोक दिया था और इस जो लोन 50 करोड़ डॉलर का दिया है उसे 30 वर्षों में पाकिस्तान को चुकाना है। पाकिस्तान की बात आई है, पाकिस्तान की राजधानी है इस्लामाबाद, पीएम है इमरान खान और राष्ट्रपति हैं आरिफ अलवी। इतना आपको इस प्रश्न में से याद रखना है। नेक्स्ट अपडेट है आपकी, हाल ही में इसराइल के पुनः प्रधानमंत्री बने बेंजामिन नेतन्याहू ने कौन सी बार इस पद की शपथ ली है? आपके ऑप्शन हैं दूसरी बार, तीसरी बार, चौथी बार, पांचवी बार। आपका राइट ऑप्शन है पांचवी बार। देखिए प्रधानमंत्री मोदी ने हाल ही में इसराइल के प्रधानमंत्री बने बेंजामिन नेतन्याहू को बधाई दी है और बेंजामिन नेतन्याहू लगातार चौथी बार और कुल मिलाकर के पांचवी बार इसराइल के प्रधानमंत्री बने हैं। वे इसराइल के पहले ऐसे प्रधानमंत्री हैं जिनके ऊपर आपराधिक मुकदमे चलने के बावजूद वे अभी सत्ता में स्थापित हैं। ठीक है, और बात आई है इसराइल की। इसराइल की राज, राजधानी है जेरूसलम, राष्ट्रपति हैं रुवेन रिवलिन, मुद्रा है शेकेल। ठीक है, नेक्स्ट अपडेट है आपकी, हाल ही में दिवंगत पूर्व खिलाड़ी बलबीर सिंह का संबंध किस खेल से था? आपके ऑप्शन हैं फुटबॉल, क्रिकेट, हॉकी या बाधा दौड़। आपका राइट ऑप्शन है हॉकी। देखिए बलबीर सिंह का हाल ही में निधन हो गया। वे भारत के पूर्व हॉकी खिलाड़ी थे और उन्होंने भारत में तीन ओलंपिक्स में भारत के टीम में थे, लंदन, हेलसिंकी और मेलबर्न में। ठीक है, भारत सरकार ने उन्नीस सौ सत्तावन में उन्हें पद्मश्री सम्मान से नवाजा था। अब चलते हैं उस क्वेश्चन की ओर जो आपको दिया गया था। हाल ही में आर शनमुगम का निधन हुआ, वे किस खेल से संबंधित थे? फुटबॉल, क्रिकेट, टेनिस या बैडमिंटन? फुटबॉल आपका राइट ऑप्शन है। ठीक है, तमिलनाडु के ये पूर्व फुटबॉल खिलाड़ी थे। और अब चलते हैं उस प्रश्न की ओर जो आपको देना है, जिसका उत्तर हाल ही में किस राज्य सरकार ने एस्मा लागू कर राज्य में हड़ताल पर छः माह की रोक लगा दी है? आपके ऑप्शन हैं दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार एवं हरियाणा। ठीक है, मैं आज आपसे फिर से एक बार कहूँगा कि जब भी आप अपने उत्तर को कमेंट बॉक्स में लिखा करें तो आप उसे डिटेल में लिखा करें, क्योंकि कभी भी कोई भी चीज़ आप डिटेल में जब लिख देंगे तो दोबारा आप उसे भूलेंगे नहीं। आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप उसे लाइक करें, जितना हो सके शेयर करें और अपने उत्तर कमेंट बॉक्स में दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।